हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। हम सेट थ्योरी की बात कर रहे थे, उसमें हमने बहुत सारी एक्सरसाइजेस डिस्कस की थी, करीब पाँच एक्सरसाइज हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लास्ट एक्सरसाइज जो कि मिसलेनियस के पहले की NCERT की है, छठी एक्सरसाइज डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, समझिएगा ध्यान से, हमने ए बताया सेट क्या होता है, ए यूनियन बी क्या होता है, intersection क्या होता है, समझिएगा। जैसे मान लिया ये वेन डायग्राम है, अब हम यूनियन और intersection के कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स लेके चल रहे हैं। ये वेन डायग्राम है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? यूनिवर्सल सेट। ध्यान से समझिएगा, ये पूरा सेट ए है, ये पूरा सेट क्या है? ए है, इसमें कुछ एलिमेंट रहे होंगे। ये पूरा सेट क्या है? बी है, इसमें कुछ एलिमेंट रहे होंगे, एलिमेंट मतलब कुछ इसमें संख्याएं रही होंगी उसकी। ये जो बीच का पार्ट है वो क्या कहलाता है? ए intersection बी, और ये तीनों मिला दीजिए तो क्या बन जाता है? ए यूनियन बी। तो एक फार्मूला आता है कि number of A union B is equal to number of A plus number of B. देखिए ध्यान से, ए यूनियन बी का मतलब होता है ये पूरा भाग आपको चाहिए, तो आपने कहा पूरा ए और पूरा बी, लेकिन ये वाला जो पार्ट है वो दो बार आप लिख चुके हैं। जब ए लिख रहे थे तो ये देखिए पूरा पार्ट ले रहे थे, जब बी लिख रहे थे तो ये पूरा पार्ट ले रहे थे, तो एक पार्ट आपको इसको माइनस करना पड़ेगा, minus of number of A intersection B. तो एक फॉर्मूला आ गया, number of A union B is equal to number of A plus number of B minus number of A intersection B. जरा समझिएगा डायग्राम को दोबारा, कुछ और हमको बताना है। ये आपका ए था, ये आपका बी है, और ये वो वाला जो फिगर है वो तो बना ही रखिए, ये यूनिवर्सल सेट है। देखिए ये पूरा पार्ट ए है, ये पूरा पार्ट बी है, ये पार्ट ए intersection बी है, और ये तीनों मिला करके ये है ए यूनियन बी। ये तो निकाल लिया आपने। दूसरी बात, अगर ये दोनों सेट डिसजॉइंट सेट होते, डिसजॉइंट का मतलब विसंगीत समुच्चय, if A and B are disjoint set, if A and B are disjoint set, यानी ये विसंगीत समुच्चय होते, विसंगीत, तो इसमें कोई चीज कॉमन ना होती, कॉमन क्या होता? नल सेट, रिक्त समुच्चय। तो इसमें कितने एलिमेंट होते? जीरो होते, तो ये पार्ट क्या हो जाता? जीरो। तब अगर number of A union B निकालना होता तो क्या करते आप? होता number of A plus number of B, उसमें intersection वाला पार्ट नहीं होता। ठीक है, अब अगर यहां तीन सेट होंगे तब क्या करेंगे आप? तो देखिए एक फॉर्मूला और बनता है कि number of A union B union C, तो नंबर ऑफ ए ऐसे ही उसमें बना के समझ लेंगे, plus number of B plus number of C minus number of A intersection B minus number of B intersection C minus number of C intersection A plus number of A intersection B intersection C. ये कुछ फार्मूले, ठीक है। जरा एक चीज और समझ लीजिएगा। देखिए, हम बिना फार्मूले के वेन डायग्राम से भी क्वेश्चन लगा सकते हैं। जब आर डी शर्मा डिस्कस होगी तो वहां वेन डायग्राम से बताया भी जाएगा। देखो ये पूरा ए है, तो इतना भाग क्या होगा, ए माइनस बी। अगर हमको कहा जाए कि number of A minus B निकालो, तो इसका मतलब क्या होता है? देखो ए का मतलब ये हुआ कि ए का कुछ पार्ट बी में भी हो सकता है, ठीक है। ओनली ए अगर हम कह दें, केवल ए, तो ये वाला पार्ट हटाना पड़ेगा, तो ये केवल ए हो गया एक तरीके से, ओनली ए। तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ ए में से number of A intersection B को आप माइनस कर दें। तो ये फार्मूले यूज करके हम एक्सरसाइज 1.6 डिस्कस करने जा रहे हैं। बुक में आप क्वेश्चंस देख लीजिएगा, ये NCERT की 1.6 डिस्कस हो रही है, तो बुक में क्वेश्चन लिखे हुए हैं, उसको एक बार सामने रख लीजिएगा, ना हो तो उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। फिलहाल पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ये कह रहे हैं एक्स और वाई दो सेट हैं, नंबर ऑफ एक्स लिखा हुआ है 17, नंबर ऑफ वाई लिखा हुआ है 23, number of X union Y लिखा हुआ है 38। तो कह रहे हैं number of X intersection Y की वैल्यू आप निकालिए। फॉर्मूला अभी हम बता चुके हैं, तो आप लिखेंगे we know that, हम जानते हैं कि number of X union Y is equal to number of X plus number of Y minus number of X intersection Y. इसको कहते हैं कार्डिनल नंबर, जो सेट में अवयवों की संख्या होती है। ये कितना दिया हुआ है, ये दिया है 38। नंबर ऑफ एक्स कितना लिखा हुआ है 17, नंबर वाई कितना लिखा है 23, और ये आपको निकालना है number of X intersection Y. तो हो गया 38, ये कितना आएगा सात तीन दस, दो एक तीन, एक चार, चालीस minus number of X intersection Y, इसको इधर ले आओ तो number of X intersection Y is equal to forty minus thirty eight, value क्या आएगी इसकी 2, इसका आंसर होगा। सेकेंड पार्ट अपने आप करेंगे क्योंकि बिल्कुल सेम है, उसमें केवल वैल्यू चेंज है। सेकेंड देख लीजिए आप, सेकेंड क्वेश्चन इसी में वैल्यू हम लिख देते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, number of X union Y 18 लिखा हुआ है, नंबर ऑफ एक्स एट लिखा हुआ है, नंबर ऑफ वाई फिफ्टीन लिखा हुआ है और एक्स intersection वाई निकालना है। तो नंबर ऑफ ये एटीन लिखा हुआ है, नंबर ऑफ एक्स एट लिखा हुआ है, नंबर ऑफ वाई फिफ्टीन लिखा हुआ है। तो फिफ्टीन प्लस एट कितना होगा, पंद्रह आठ तेईस हो जाएगा, ये एटीन हो गया, इसको उधर ले गए तो आएगा ट्वेंटी थ्री माइनस एटीन, अठारह पाँच तेईस, आंसर कितना आएगा इसका फाइव आएगा। ठीक है, ए का मतलब केवल ए नहीं होता, एक्स का मतलब केवल एक्स नहीं है, एक्स में वो भी एलिमेंट है। आप सोच रहे होंगे भाई अब पंद्रह आठ तेईस हो गए और कुल है अठारह, तो इस आठ में से कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो वाई के मेंबर हो, कॉमन भी हो सकते हैं। ठीक है, देखिए थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या कहा, कह रहा है, कहते हैं चार सौ लोग हैं, उसमें दो सौ पचास हिंदी बोलते हैं। अगर हिंदी को एच से रिप्रेजेंट करें, थर्ड क्वेश्चन देखिए, नंबर ऑफ हिंदी स्पीकर जो है वो दो सौ पचास लोग हैं। देखिए हिंदी स्पीकर और ओनली हिंदी स्पीकर दो अलग-अलग बातें हैं। अगर हिंदी स्पीकर बोलेंगे तो उसमें इंग्लिश वाले भी हो सकते हैं, ठीक है, और नंबर ऑफ इंग्लिश स्पीकर जो हैं वो दो सौ हैं। अब यही मिला के चार सौ पचास हो गए और कुल लोग चार सौ हैं, तो ये कैसे हो सकता है? इसका मतलब इनमें से कुछ ऐसे होंगे जो हिंदी और इंग्लिश दोनों बोल रहे होंगे। और टोटल का मतलब होता है union, H, number of H union E, ये दिया है चार सौ। तो बता रहे हैं, ये बताइए कि कितने लोग दोनों भाषाएं बोल सकते हैं। Number of H intersection E, H intersection E निकालना है, हमसे केवल नहीं बोला, समझ लीजिएगा। तो देखिए हम जानते हैं number of H union E is equal to क्या होता है, number of H plus number of E minus number of H intersection E. ये कितना दिया हुआ है, ये दिया है कुल चार सौ लोग। एच कितने हैं टू फिफ्टी, ई कितना है टू हंड्रेड। ये हमको निकालना है, एच intersection ई हमको नहीं मालूम। तो ये कितना आएगा चार सौ पचास, तो चार सौ is equal to four fifty minus number of H intersection E, इसको इधर ले आओ तो number of H intersection E कितना हो जाएगा फिफ्टी। अब जरा देखिए अगर इसी क्वेश्चन को हम वेन डायग्राम से लगाने की कोशिश करते तब क्या करती। देखो वेन डायग्राम का मतलब होता है ये नहीं डायग्राम में आपने लिख दिया तो काम चल जाएगा, आपको उसके लिए <coughs> स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। देखो ये हिंदी स्पीकर है, ये इंग्लिश स्पीकर है, ये हिंदी है, ये इंग्लिश है। देखो लिखते कैसे हैं, लिखने का तरीका समझिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल है। इसी क्वेश्चन को हम बाय वेन डायग्राम लगाने जा रहे हैं, by Venn diagram, by Venn diagram.
देखो ध्यान से, सबसे पहले आप यहां चलेंगे कि दोनों जो बोलते हैं, number of Hindi and English कितने बोल रहे हैं यही तो मालूम नहीं हमको, हमने उसको ए मान लिया, ये ए हो गए, ठीक। दूसरा पहला पॉइंट फिर लिखेंगे number of Hindi speaker, number of people who speak Hindi, हमने हिंदी कहा है, इंग्लिश नहीं कहा है। तो हिंदी कितने लोग बोल रहे हैं, हिंदी 250 लोग बोल रहे हैं, 250, तो ये पूरा 250 है, ठीक है। फिर लिखेंगे तीसरा point, number of people who speak only Hindi, only Hindi, केवल हिंदी बोल रहे हो। तो देखिए टोटल कितने थे 250, उसमें से जितने दोनों बोल रहे थे उनको आप हटा दीजिए, तो ये ओनली हिंदी हो जाएगा। तो ये जो पार्ट होगा ये बताएगा 250 माइनस ए, ठीक है। चौथा, number of people who speak English, हमने फिर ओनली नहीं कहा है, इंग्लिश वाले कितने हो गए 200। फिर पांचवा पॉइंट लिखेंगे कि ओनली इंग्लिश, ओनली इंग्लिश, तो 200 में ए हटा दो, तो ये ओनली इंग्लिश वाले हो गए 200 माइनस ए। समझ में बात नहीं आई। टोटल नंबर ऑफ पीपल कितने हैं आपके पास, टोटल नंबर ऑफ पीपल वो है 400, उसमें से only Hindi plus only English plus both, दोनों को ऐड कर दो, तो 250 minus A plus A plus 200 minus A is equal to 400। ये ए कट गया, इस माइनस ए को उधर ले जाओ तो 450, 400 को इधर ले आओ, is equal to A, A is equal to 50। तो बोथ कितने बोलते हैं 50, ठीक। अगर मुझसे कहता, जरा इस क्वेश्चन को चेंज करिए, अगर मुझसे कहता कि how many speak only Hindi, तो ओनली हिंदी में कितने हो जाएंगे 200 only Hindi. How many speak only English, तो ओनली इंग्लिश वाले कितने हो जाएगा 150। तो वो वेन डायग्राम से आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर 3 है। 4 5 अपने आप करेंगे। 6 क्वेश्चन देखिए, तो जब बहुत टेक्निकल क्वेश्चन हो, फार्मूले लगाने में दिक्कत हो रही हो, बहुत सारे उसमें हिंदी ही है, इंग्लिश भी है, तमिल भी है, सब बोलते चले जा रहे हैं, तो आप वहां पर वेन डायग्राम का इस्तेमाल करिए, बहुत इजीली हुआ जाएगा, ठीक है। अब जरा 6 क्वेश्चन देखिएगा, फोर्थ फिफ्थ अपने आप करिएगा। 6 क्वेश्चन, 70% है, इसमें 37 लाइक कॉफी, तो नंबर ऑफ कॉफी लाइकर वो है 37। तो कॉफी लाइक करने का मतलब ये नहीं कि ही they doesn't like, uh, other pay other drink, coffee वो कर रहे हैं। और ट्री जो टी वाले हैं चाय वाले ये 52 हैं, क्योंकि महंगी होती कॉफ़ी तो चाय ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। और प्रत्येक व्यक्ति कुछ न कुछ हो पी रहा है, ऐसा नहीं कि उसमें कोई ऐसे व्यक्ति हो जो कुछ भी ना पी रहे हो। तो आपको निकालना है, अच्छा टोटल कितने हैं, number of C union T, कटना पड़िएगा, ये 70 लोग हैं और आपको number of C intersection T निकालना है कि जो दोनों ड्रिंक पीते हैं। तो number of C union T क्या होता है, number of C plus number of T minus number of C intersection T. रख दो, ये 70 लोग हैं, सी 37 लोग हैं, प्लस 52 लोग हैं, इसको आपने एक्स मान लिया, इसको मान लिया इज इक्वल टू एक्स माना, सी मतलब माना, तो इसको करेंगे तो 70 आएगा, इज इक्वल टू कितना आएगा, सात दो नौ, पाँच तीन आठ, माइनस एक्स, एक्स को इधर ले आओ, x is equal to eighty nine minus seventy, यानी कि 19 लोग ऐसे हैं जो दोनों पसंद करते हैं, चाय और कॉफ़ी दोनों पसंद करते हैं। ठीक है, सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, अगर इसको वेन डायग्राम में दिखाते हैं हम तो देखिए ये चाय वाला पार्ट, ये कॉफ़ी है, ये रेक्टेंगुलर बॉक्स बना लेंगे, ये टी है, ये दोनों है, ठीक। कॉफ़ी वाले हैं 37, तो ये 37 माइनस ए ओनली कॉफ़ी, और 52 माइनस ए ओनली टी, और तीनों को ऐड करके is equal to 70 कर दो, अपने आप वैल्यू आ जाएगी। ठीक, देखिए क्वेश्चन एट्थ, सेवेंथ अपने आप करिएगा। In a committee of 50 people speak French, number of French speaker वो 50 पीपल हैं, 20 speak Spanish, number of Spanish speaker, तो फ्रेंच का मतलब वो स्पेनिश भी बोल सकते हैं, ऐसा नहीं कि वो केवल फ्रेंच बोल रहे हैं। 10 speak both, number of French intersection Spanish 10 है, तो how many speak at least one of two languages, इनमें से दोनों में से कम से कम एक बोले, एक बोले तो कम से कम, तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन आपको निकालने हैं, number of F union S आपको निकालना है। तो number of F union S is equal to number of F plus number of S minus number of F intersection S. तो ये हो गया आपका, पता नहीं कितने हैं, तो ये तो ऐसे लिखा रहने दो, ये हो गया आपकी 50, ये हो गया आपका 20, ये हो गया आपका 10, तो ये हो गया 70 minus ten is equal to 60। तो इस प्रकार से इस एक्सरसाइज को रेंडमली हमने बता दिया है, इसको आप लगाइएगा। इसके बाद इसका मिसलेनियस पार्ट होगा, उसको हम नेक्स्ट बताएंगे। Okay, thank you.